Hello guys, welcome back to our channel life of parameds. तो जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया कि B.Sc Anesthesia के बारे में बहुत कुछ बताया, आज इस वीडियो में मैं बात करूंगी B.Sc Anesthesia में हम क्या-क्या पढ़ते हैं। जैसे कि मैंने बैचलर ऑफ Anesthesia किया है तो मैंने क्या-क्या पढ़ा है आज तक Anesthesia करने के लिए। तो सबसे पहले Anesthesia जो है कहीं पे तीन साल का कोर्स है और कहीं कहीं पे चार साल का कोर्स है। तो बेसिकली इस कोर्स में हम पढ़ते क्या हैं, तो फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स जो हैं Anesthesia technology के, तो फर्स्ट ईयर में हम पढ़ते हैं जैसे कि कुछ भी स्ट्रीम हो, Anesthesia हो या एमबीबीएस भी क्यों ना कर रहे हो, एमबीबीएस हो, Anesthesia हो, बैचलर इन Anesthesia, radiology, nutrition, कुछ भी, हमें सबसे पहले पढ़ाया जाता है बेसिक एनाटॉमी और फिजियोलॉजी। तो वो हमारा एक सब्जेक्ट होता है, तो उसमें हमें पूरे बॉडी का एनाटॉमी के बारे में पढ़ाया जाता है, उसके बाद फिजियोलॉजी के बारे में पढ़ाया जाता है। ये हमारा एक बेस होता है जो हमें आना चाहिए। तो हमें एनाटॉमी और फिजियोलॉजी पढ़ाया जाता है। सिंपल Anesthesia पढ़ाते हैं फर्स्ट ईयर में, जो नॉर्मल इजी टू अंडरस्टैंड होता है। उस टाइम हमें ऐसे मतलब Anesthesia में पढ़ाते हैं इंट्रोडक्शन टू Anesthesia कि Anesthesia कैसे आया, हिस्ट्री पढ़ाते हैं Anesthesia के बारे में, कैसे इवॉल्व हुआ Anesthesia। उस, उसके बाद हमें Anesthesia मशीन के बारे में पढ़ाया जाता है। जैसे कि नॉर्मली हॉस्पिटल्स में जो Anesthesia का के लिए होता है, कार्ट यूज़ होता है, मशीन्स यूज़ होता है Anesthesia देने के लिए। बहुत सारे प्रोसीजर्स हैं। हमें सिलेंडर्स के बारे में पढ़ाया जाता है, Anesthesia मैनेजमेंट पढ़ाया जाता है कि कैसे मैनेज होता है, पूरा एक सिस्टम होता है Anesthesia का। ये कोई इजी जॉब तो नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सिलेंडर मैनेजमेंट बहुत टॉपिक्स है जो फर्स्ट ईयर में हमें पढ़ाया जाता है। तो एज ए इंट्रोडक्शन हम बोल सकते हैं कि हमें ऐसा पढ़ाते हैं। उसके बाद हम सेकेंड ईयर में आते हैं तो हमें और डीप सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, जैसे कि पैथोलॉजी हो गया, बायोकेमिस्ट्री हो गया, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं, तो ये सब हमें पढ़ाया जाता है। और सेकेंड ईयर Anesthesia में हम फोकस करते हैं बहुत सारे ड्रग्स पे, जैसे कि Anesthesia एक टाइप, Anesthesia एक वर्ड है Anesthesia, पर इस, इसके साथ साथ बहुत डिफरेंट, बहुत सारा ब्रांचेज है Anesthesia का, जैसे कि regional Anesthesia, general Anesthesia, local Anesthesia, spinal Anesthesia, बहुत सारे डिफरेंट ब्रांच है Anesthesia का। तो हर एक मतलब Anesthesia में इनहेलेशनल एजेंट में अलग ड्रग्स आता है, मसल्स रिलैक्सेंट हो गया उसमें अलग ड्रग्स आएगा। तो बहुत सारा जैसे कि हज-, हज़ारों ड्रग्स है, तो हज़ार तो नहीं पर शॉर्ट जो जो इम्पोर्टेंट ड्रग्स है उसके बारे में हम पढ़ते हैं, जैसे कि nitrous oxide, halothane, sevoflurane, succinylcholine, ये सब के बारे में, पैनक्यूरेनियम, वीक्यूरेनियम, ये सब डिफरेंट टाइप्स ऑफ ड्रग्स हैं जिनके बारे में हम पढ़ते हैं। ड्रग्स हो गया, उसके बाद, अ, जैसे कि इन ड्रग्स में हम क्या पढ़ते हैं, तो ये ड्रग्स कितना डोज में देना चाहिए एल्डर को, ओल्ड, ओल्ड पेशेंट को, बच्चों को, यंग पेशेंट को, इसका सिस्टमिक इफ़ेक्ट क्या होता है, मतलब हमारे बॉडी पे कैसा इफ़ेक्ट करता है वो ड्रग देने के बाद।
कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या होता है कि हाँ किन लोगों में नहीं देना चाहिए ये सब ड्रग्स, हम ऐसा पढ़ते हैं एक एक ड्रग्स के बारे में। उसके बाद हम जैसे कि फाइन फाइन जैसे कि जैसे कि थर्ड ईयर में है तो हम जैसे कि Anesthesia मैंने बोला कि डिफरेंट टाइप्स का होता है, तो वैसे ही Anesthesia डिपेंड, जैसे कि ऐसा नहीं है कि हर एक इंसान को सेम Anesthesia मिलेगा। जैसे कि मैं एक पेशेंट हूँ और मेरा हार्ट सर्जरी होने वाला है तो मुझे Anesthesia मिलेगा वो डिफरेंट होगा, और जैसे कि एक दूसरा मेल है जिसका सेम सर्जरी है हार्ट सर्जरी, तो उस उसके बॉडी के लिए उसका साइन सिम्टम्स पास्ट रिकॉर्ड ले को देखते हुए उसको डिफरेंट Anesthesia प्रेफर करेंगे। तो जैसे कि इस इसमें हम पढ़ते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ Anesthesia, जैसे कि anesthesia for ophthalmic surgery, anesthesia for cardiac surgery, anesthesia for pregnant pregnancy. तो ऐसे ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं जिसमें Anesthesia अलग अलग टाइप्स के होते हैं, तो वो हम पढ़ते हैं anesthesia for different types of surgeries के लिए। उसके बाद Anesthesia सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जिस पे Anesthesia डिपेंड करता है वो है एज। तो डिफरेंट एज ग्रुप वालों के लिए Anesthesia डिफरेंट होता है, जैसे कि Anesthesia बच्चों के लिए और Anesthesia यंगर पीपल के लिए सेम तो नहीं होगा, उनका बॉडी का फिजियोलॉजी अलग है, हमारा बॉडी का फिजियोलॉजी अलग है, तो डिफरेंट लोगों के लिए डिफरेंट Anesthesia होता है। तो वैसे ही anesthesia for paediatric patient, anesthesia for young patient, anesthesia for geriatric patient मतलब ओल्ड पीपल, उनके लिए अलग अलग होता है, तो वो पढ़ना होता है। हम हम सेम Anesthesia यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो हमें बहुत केयरफुल होना चाहिए कि मतलब कि कौन सा Anesthesia किसके लिए होता है। तो ये सब बेसिकली जो आउटलाइन है जो हम पढ़ते हैं Anesthesia technology में वो है। इसके साथ साथ Anesthesia technology के लिए प्रैक्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिकल में हमें लैरिंगोस्कोप को कैसे यूज़ करते हैं वो आना चाहिए, इंट्यूबेशन कैसे करते हैं वो आना चाहिए, आईवी लाइन कैसे डालते हैं वो आना चाहिए, ट्रेकियोस्टमी कैसे करते हैं वो आना चाहिए। तो बहुत सारा प्रैक्टिकल्स भी है, जैसे कि Anesthesia मशीन कैसे यूज़ करते हैं, इमरजेंसी इमरजेंसी कार्ट जो होता है उसको कैसे मेंटेन रखना चाहिए, सिलेंडर्स के बारे में नॉलेज कैसा है हमारा, वो सब। उसके बाद ड्रग्स के बारे में हम क्या जानते हैं, होता है बहुत सारे ड्रग्स होते हैं तो उसके बारे में हम क्या कैसे जानते हैं, वो सब प्रैक्टिकल नॉलेज भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रैक्टिकल्स भी बहुत स्ट्रांग होना पड़ा। एज ए एनेस्थेटिस्ट हमें इंट्यूबेशन करना आना चाहिए, एकदम इंपॉर्टेंट है। जैसे कि इमरजेंसी केसेस भी होता है जिसमें इंट्यूबेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, C P R C P R भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक लाइफ सपोर्ट, ये सब नॉलेज हमें बहुत इंपॉर्टेंट है।
Anesthesia के लिए। Anesthesia एक डिपार्टमेंट है जो इमरजेंसी से भी रिलेटेड है, तो इमरजेंसी केयर भी हमें आना चाहिए। तो ये सब एक आउटलाइन है Anesthesia technology के अंदर क्या-क्या आता है। If you are interested to, मतलब कोई टॉपिक अगर आपको पढ़ना है, जैसे कि uh, कोई स्पेसिफिक ड्रग्स के बारे में या Anesthesia मशीन के बारे में, तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उसके बारे में डिटेल में आपको पढ़ाऊँगी। ड्रग्स के बारे में, आ, कुछ मैकेनिज़्म चाहिए उस सब के बारे में मैं डिटेल में पढ़ाऊँगी। और अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन है अभी भी Anesthesia technology के बारे में तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए। I will be happy to answer your query. और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.